अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आप सबको YouTube channel English Literature पे welcome कहती हूँ। आज जो हम नवेला डिस्कस करने जा रहे हैं उसका नाम है The Metamorphosis, जिसको Franz Kafka ने लिखा है। Franz Kafka का बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्क है ये। ये एक नोवेला है जिसके अंदर मेन बात metamorphosis की की जाएगी। Metamorphosis का मतलब क्या होता है? ट्रांजिशन, चेंज, ठीक है, कि कैसे मिसाल के तौर पर एक कैटरपिलर है, कैटरपिलर किस तरह से एक बटरफ्लाई बन जाती है, ठीक है। कैटरपिलर का बटरफ्लाई बन जाना ये क्या है? ये है एक ट्रांजिशन, एक चेंज। इसी तरह इस स्टोरी के अंदर हम देखेंगे कि किस तरह करेक्टर जो है वो एक vermin में कन्वर्ट हो जाएगा, एक इंसेक्ट में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो उसकी फिजिकली metamorphosis हो जाएगी, फिजिकली वो ट्रांसफॉर्म्ड हो जाएगा। इसी तरह हम देखेंगे एक कैरेक्टर इसके अंदर ऐसा है जो कि मेंटली तौर पे चेंज हो जाएगा, उसका मेंटली metamorphosis हो जाएगा, मेंटली ट्रांसफॉर्मेशन हो जाएगी, ठीक है। तो टाइटल बड़ा इंपॉर्टेंट है, टाइटल Significance को हम लोग साथ ले लेकर इस पूरी स्टोरी को डिस्कस करेंगे। इसके अलावा जो स्टोरी में इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है डीह्यूमनाइजेशन। किस तरह से वन बाय वन हम इस चीज़ को डिस्कस करेंगे। अब बात करते हैं नोवेला के पब्लिकेशन की, तो फर्स्ट टाइम ये नोवेला 1915 में पब्लिश्ड हुआ था। इसमें जो Main Characters आ जाते हैं हमारे पास Gregor Samsa का है। Gregor Samsa जो है हमारे पास travelling salesman है, जो कि एक इंपॉर्टेंट करेक्टर है स्टोरी के अंदर, और सारी स्टोरी जो है इसी की नरेशन के अगाउंड अगेंस्ट जो घूम रही है, ठीक है, राउंड घूम रही है, क्योंकि हमारा ये मेन करेक्टर है और यही डिफॉर्म्ड हो चुका हुआ है, डिफॉर्म्ड सॉरी ये ट्रांसफ़र हो चुका हुआ है vermin के अंदर, ठीक है। और इसके ट्रांसफॉर्मेशन के बाद फैमिली पे क्या इम्पैक्ट पड़ा और इसकी लाइफ पे क्या इम्पैक्ट पड़ा, इसको हम स्टोरी में डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट है हमारे पास Grete Samsa का, जो कि Gregor Samsa की सिस्टर है, ठीक है। और इसके अंदर क्या ट्रांजिशन आया स्टोरी के अंदर हम देखेंगे जब हम डिस्कस करेंगे वन बाय वन। और जो Gregor है सिर्फ और सिर्फ इस अपनी Grete Samsa के साथ बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा अटैच्ड है, ठीक है। एक वाहिद सिस्टर है जो अपने भाई को अंडरस्टैंड करती है और एक वाहिद भाई जो अपनी सिस्टर से बहुत ज़्यादा अटैच्ड है, ये दिखाया गया स्टोरी के अंदर। और फिर इस तरह जो इनकी अटैचमेंट है कैसे टूट जाती है, ख़त्म हो जाती है, वो भी हम देखेंगे। फिर हमारे पास नेक्स्ट है The father. Father का नाम मिस्टर Samsa है। मिस्टर Samsa जो है ये सेम फिगर दिखाया गया है Franz Kafka के अपने फादर जैसा। थ्रू आउट द स्टोरी हम मिस्टर Samsa का और Gregor Samsa का आपस में क्लैश देखेंगे, बाप और बेटे का क्लैश, जो कि रियलिटी में भी Franz Kafka और उसके फादर के अंदर प्रेजेंट था। नेक्स्ट है हमारे पास The mother, जिनका नाम मिसेस Samsa है। मिसेस Samsa जो है वो अपने बेटे Gregor Samsa से बहुत ज़्यादा अटैच्ड है, लेकिन Gregor Samsa के ट्रांसफॉर्मेशन के बाद इनकी मदर पे क्या इम्पैक्ट हुआ, इनकी मदर किस तरह चेंज हो गई, वो भी हम स्टोरी के अंदर डिस्कस करेंगे। इसके बाद हमारे पास करेक्टर है The office manager का, जो कि अगेन एन इंपॉर्टेंट करेक्टर है। कैपिटलिस्टिक सोसाइटी को डिनोट कर रहा है और इंडिकेट कर रहा है मटीरियलिस्टिक सोसाइटी के अंदर किस तरह एक्सप्लॉइट किया जाता है वर्कर क्लास को, बिजनेसमैन को, ठीक है।
और इसके थ्रू हमारे पास मार्क्सिज्म की फ़िलोसफी भी इस नॉवल के अंदर नज़र आएगी। फिर हमारे पास आती है the charwoman, ठीक है। जो charwoman है ये ओल्डर सर्वेंट है Samsa फैमिली की, जो कि Gregor Samsa के घर में काम कर रही है और जो है ना Gregor की Metamorphosis के उप-, फोर्सेस के ऊपर इसको कोई भी, अ, Metamorphosis के बेस पे इसको कोई भी असर नहीं होता इतना। और इसके अलावा हमारे पास जो करेक्टर है वो है The boarders का, जिनको लॉजर्स भी कहा जाता है, थ्री लॉजर्स। ये थ्री लॉजर्स आए थे Samsa की फैमिली के अंदर, उनकी फैमिली में रेंट आउट, रेंट पे रहने के लिए, लेकिन एंड पे ये रेंट नहीं पे करते। इनके थ्रू भी एक मैसेज दिया गया है, क्या दिया गया है वो हम लोग स्टोरी में डिस्कस करेंगे। फिर एक हमारे पास आ जाती है Maid, जिसका नाम एना था, और एना जो है मोस्टली अपना टाइम किचन के अंदर स्पेंड किया करती थी, ठीक है। तो ये ओवरऑल कैरेक्टर्स हैं स्टोरी के अंदर। अब हम स्टोरी की तरफ आते हैं टाइम को वेस्ट किए बगैर। अब जब स्टोरी की ओपनिंग होती है तो उसकी ओपनिंग लाइन क्या है नोवेला की? One morning when Gregor Samsa woke from troubled dreams, he found himself transformed in his bed into a horrible vermin. अब जब स्टोरी ओपनिंग होती है, ओपनिंग पे ही बता दिया गया कि Gregor Samsa एक करेक्टर है हमारे पास, ठीक है। जब वो एक सुबह उठा तो उसने अपने आप को ट्रांसफॉर्म्ड पाया, Metamorphosis पाया, अपना तब्दील पाया, किसके अंदर? एक हॉरिबल vermin के अंदर, एक कीड़े के अंदर। अब जब ओपनिंग लाइन पे हम गौर करें तो यहाँ पे देखें One morning, एक टाइम का जिक्र आ गया हमारे पास। तो मॉडर्न टाइम पीरियड के अंदर जो टाइम है वो किसी का भी इंतज़ार नहीं करता, ठीक है। और हम लोगों को क्या है, हम लोगों को टाइम को फॉलो करना चाहिए, ठीक है। अब उसके बाद क्या हुआ, जब मॉर्निंग हुई है उस टाइम पीरियड पे हमारे पास एक करेक्टर है Gregor Samsa, ठीक है। वो उठता है, जब वो उठा है तो वो ट्रांसफॉर्म्ड है vermin के अंदर। अब जब बिल्कुल पहली लाइन है नॉवल की, उसके अंदर राइटर ने हमारे पास एक तो करेक्टर भी इंट्रोड्यूस करवा दिया, दूसरा अपना मेन थीम Metamorphosis का भी इंट्रोड्यूस करवा दिया ट्रांसफॉर्म का नाम लेकर, तीसरा उसने बता दिया किस में चेंज हुआ, vermin के अंदर चेंज हुआ, जो कि हमारे पास सेकंड थीम हो गया डीह्यूमनाइजेशन का, कि उसने एक इंसान को किस में चेंज कर दिया, इंसेक्ट के अंदर चेंज कर दिया। इसके थ्रू क्या बताया Kafka ने, Kafka ने बताया है कि जो मॉडर्न मैन है वो क्या है, वो एक कीड़ा है, इंसेक्ट है, ठीक है। जिसके अंदर उसने क्या फैक्टर यूज किया यहाँ पे, डीह्यूमनाइजेशन का, in the form of metamorphosis. जिस बेस पे इसने बताया कि जो मटीरियलिस्टिक एटीट्यूड है उसने क्या कर दिया, उसने इंसान को इंसेक्ट बनाने पे मजबूर कर दिया, इंसान ही इंसान को इंसेक्ट बना देता है। तो यहाँ पे उसने मॉडर्न मैन का जो है ना वो एटीट्यूड बताया कि उसका एटीट्यूड जो है वो इंसेक्ट लाइक एटीट्यूड है। अच्छा, इसके बाद स्टोरी में बताया गया कि जब ये ग-, Samsa उठा, अपने आप को ट्रांसफॉर्म पाया, तो ट्रांसफॉर्म पाने के बाद इसने ना अपनी बॉडी को ब्रीफली एग्जामिन करना शुरू कर दिया, ठीक है। और ये देखता है इसकी जो बॉडी है, हैरान होता है किस तरह से इसके साथ चेंज हो चुकी हुई है। पता कहता है ये what happens to me, सॉरी, ये कहता है what's happened to me, he thought, it was not a dream. फिर इसके बाद क्या है, अपनी बॉडी को एग्जामिन करने के बाद ये अपने रूम को एग्जामिन करता है, ठीक है, अपने रूम को ब्रीफली देखता है हर लिहाज से, और क्या करता है, एक पिक्चर है जिसके अंदर एक वुमेन है और वो पिक्चर इसने मैगज़ीन से कट की थी और वो कट करके उसने उसको फ्रेम्ड कर लिया था और वो एक वॉल पे लगी हुई है और उस वुमेन ने फर से खुद को कवर किया हुआ है, ठीक है। ये पिक्चर सिंबॉलिक है और इम्पोर्टेंट है, इसकी सिंबॉलिक सिग्निफिकेंस है। अब वो पिक्चर जो है ना वो उसको वॉल के ऊपर देखता है, ठीक है, जो कि Gregor की डिज़ायर्स जो हैं उसको सिंबलाइज करती है। फिर इसके बाद आउटर डिस्क्रिप्शन बताई गई है कि बाहर रेन हो रही है, लेकिन इस रेन होने के बावजूद ये रूम में अकेला है और रूम में अकेला है और सोने की कोशिश कर रहा है, लेकिन Gregor can not fall asleep, सो नहीं पाता और कहता है how about if I sleep a little bit longer and forgot all this nonsense, ठीक है। और ये चीज़ क्या इंडिकेट कर रही है, इसकी एलियनेशन को बता रही है, इसकी एग्जिस्टेंशियलिज्म को बता रही है, ठीक है। तो ये जो थीम है एलियनेशन का और एग्जिस्टेंशियलिज्म का, ये भी इंपॉर्टेंट है इसके अंदर। अब क्योंकि Samsa को नींद नहीं आ रही, Gregor Samsa को, तो वो अपनी जॉब के बारे में शुरू कर देता है सोचना, ठीक है। अब जॉब के बारे में सोचना मॉडर्न मैन के लिए क्या है, बिल्कुल ज़रूरी है। क्यों ज़रूरी है? क्योंकि मॉडर्न मैन एक मशीन बन के रह चुका हुआ है मटीरियलिस्टिक सोसाइटी के अंदर। आप हैं, कोई भी है, वो थ्रू एंड थ्रू जॉब के बारे में ज़रूर सोचता है। और यहाँ पे उसने जो vermin का नाम दिया है ना, इंसान को कीड़ा बना दिया है, वो इसीलिए बना दिया है क्योंकि अब वो क्या है, वो भी जॉब के बारे में सोचता है और इंसान भी, मॉडर्न मैन भी जॉब के बारे में ही सोचता है। और सोचता किस लिहाज से है कि उसने इस मॉडर्न मैन के अंदर रोबोट लाइक ज़िंदगी गुजारनी है अपनी फैमिली को चलाने के लिए। अब Gregor Samsa जो है Franz Kafka की तरह जॉब करना पसंद नहीं करता था, ठीक है। हमें रिवील होता है कि ये travelling salesman है और ये कहता है travelling day in and day out, ठीक है। और इसके ऊपर ये क्या कर रहा है, ये दुख कर रहा है, तकलीफ कर रहा है, इस चीज़ को लाइक नहीं कर रहा। अब वो ये करता है कि वहाँ पे रिवील होता है ये क्या है, Samsa was a travelling salesman, ये कोटेशन है बुक की। अब जब ये पता लगता है कि travelling salesman है तो पता लगता है कि ये इस चीज़ को पसंद नहीं करता, ये हेट करता है ट्रैवलिंग को। क्यों? क्योंकि इसको जल्दी उठना नहीं पसंद, ठीक है। Same is the case with the writer. Writer को भी अपनी जॉब नहीं पसंद थी, बट उसको अपने फादर के लिए और अपनी फैमिली के लिए करना पड़ रही थी। और जो हमारा यहाँ पे करेक्टर है, करेक्टर के साथ भी यही चीज़ है कि करेक्टर को भी जॉब नहीं पसंद, उसको अपनी फैमिली के लिए, अपने फादर के debts उतारने के लिए जॉब करना पड़ रही है।
तो ये स्टोरी जो है बेसिकली क्या है, ऑटोबायोग्राफिकल स्टोरी है, ठीक है। ये नोवेला ऑटोबायोग्राफिकल नोवेला है।
और ये ऑटोबायोग्राफिकल जो है ना क्वेश्चन, ये भी Important Questions है। अच्छा, अब इसके बाद क्या होता है, Gregor जो है ना वो उठना चाहता है अपने बेड से, क्योंकि उसको काम पे जाना है। अब वो इतनी पेन में है, अपनी इतनी पेन में होने के बावजूद भी बड़ा परेशान होता है। कि परेशान क्यों होता है? इसलिए होता है कि अगर वो जॉब पे ना गया तो मेरी फैमिली को कौन खिलाएगा, मेरी फैमिली को कौन पिलाएगा, मेरी फैमिली तो भूखी मर जाएगी, ठीक है, तो मुझे उठना है। हालांकि वो क्या बन गया है, एक vermin बन चुका हुआ है, कीड़ा बन चुका हुआ है। आपने कॉकरोच देखा है, कॉकरोच जैसा कीड़ा बन गया है। हालांकि Franz Kafka ने अपनी स्टोरी के अंदर जो ये नॉवल लिखा है क्लियर नहीं किया कि जो Gregor Samsa है वो किसके अंदर कन्वर्ट हुआ है, कौन से कीड़े में कन्वर्ट हुआ है, लेकिन अपीयरेंस बताती है कि वो कॉकरोच जैसे कीड़े के अंदर कन्वर्ट हुआ है। अच्छा, अब उसके बाद जो है ना Franz Kafka बड़ा परेशान है कि मैं अगर ना गया जॉब के ऊपर तो मेरी फैमिली को कौन खाना खिलाएगा, कौन पिलाएगा, मेरी फैमिली तो भूखी मर जाएगी, तो मुझे उठना है, मुझे जाना है जॉब पे, मुझे काम करना है, ठीक है। वो थ्रू एंड थ्रू मतलब चैप्टर गुजरता है और स्टोरी के अंदर यही स्ट्रगल करता है कि अपने बेड से उठ जाए। तो अब यहाँ पे देख रहे हैं कि वो क्या हो गया, उसका metamorphosis हुआ फिजिकली, ठीक है, बॉडीली वो चेंज हो गया एक vermin के अंदर, लेकिन स्टिल उसकी सोच क्या है, इंसानों वाली, ह्यूमन थिंकिंग है उसके अंदर।
अब Gregor जो है ना एक बड़ा रिस्पॉन्सिबल सर्वेंट है, रिस्पॉन्सिबल travelling salesman है, मैन है, जो पंद्रह साल से बीमार नहीं हुआ और पंद्रह साल से अपनी कंपनी को सर्विसेज दे रहा है। पिछले पाँच सालों से ना इसने एक दफ़ा भी छुट्टी नहीं की, लेकिन अब क्या हुआ है, बहुत ज़्यादा पेन के अंदर है ये, इसकी बॉडी मूव नहीं कर पा रही, ठीक है, और स्ट्रगल करना चाह रहा है ये कि जाए वहाँ पे अपनी जॉब के ऊपर, स्ट्रगल कर रहा है ये, उठना चाह रहा है लेकिन उठ नहीं पा रहा। हालांकि जहाँ पे ये काम कर रहा है उसका जो chief है वो बहुत ही क्रूअल किस्म का बंदा है, जालिम किस्म का बंदा है। ये अपनी मुलाजमत छोड़ना चाहता है लेकिन छोड़ता नहीं है। क्यों? फॉर his family, अपनी फैमिली के लिए, क्योंकि इसकी फैमिली ने डेब्ट लिया होता है, कर्ज लिया होता है और इसने कर्ज उतारना होता है उनका। अब इसकी मदर जो है वो इसको काम पे भेजने के लिए, उठाने के लिए आती है, क्योंकि इसने आज तक छुट्टी नहीं की, तो इतना टाइम हो गया अभी तक Gregor Samsa अपने कमरे पे नहीं, कमरे से बाहर नहीं आया, तो इसकी माँ परेशान होती है, पता नहीं क्या हो गया है। तो इसकी जो मदर है वो इसको उठाने के लिए आती हैं। इसकी मदर कहती हैं, Gregor it's quarter to seven, did not you want to go somewhere, that's gentle voice. बड़ी खूबसूरत आवाज़ होती है और वो इसकी माँ की आवाज़ होती है। Gregor बड़ा शॉक्ड होता है जब वो अपनी माँ की आवाज़ सुनता है और अपनी जवाब देने की कोशिश करता है। जब वो जवाब देने की कोशिश करता है तो उसकी आवाज़ अनक्लियर होती है, क्योंकि अब वो क्या हो गया हुआ है, वो vermin में कन्वर्ट हो चुका हुआ है, ठीक है, एक कीड़ा बन गया हुआ है, तो उसकी आवाज़ अब ह्यूमन लाइक आवाज़ नहीं है, ठीक है। और एक और चीज़, जब इसने अपनी माँ की आवाज़ सुनी और कहा जेंटल वॉइस, तो ये चीज़ इंडिकेट कर रही है एडिपल कॉम्प्लेक्स को।
बिल्कुल इसके अंदर इडिपल कॉम्प्लेक्स के भी जो हमारे पास एलिमेंट्स नज़र आएंगे, क्योंकि ये इसका hate towards his father and love towards his mother हम लोगों को नज़र आएगा। और जब लव टुवर्ड्स फादर और hate sorry love towards mother और हेट टुवर्ड्स फादर शो किया जाए एक स्टोरी के अंदर, तो उसको हम लोग एडिपल कॉम्प्लेक्स भी कह सकते हैं। अपनी माँ की आवाज़ सुन के Gregor कहना चाहता है yes mother, yes thank you, I am getting up now, लेकिन वो कह नहीं पाता, उसकी आवाज़ चेंज हो चुकी हुई है, Metamorphosis हो चुका हुआ है, ना सिर्फ फिजिकली बल्कि उसके वॉइस का भी Metamorphosis हो चुका है, ट्रांजिशन हो चुकी हुई है। अब इसके फादर और सिस्टर दोनों देखते हैं कि Gregor अभी तक घर पे ही है, वापस नहीं आया रूम से। तो इसके फादर और सिस्टर दोनों जाते हैं Gregor को रूम से बाहर बुलाने के लिए। तो जब Gregor, Gregor के फादर पहुंचते हैं वहाँ पे, तो उनकी फर्स्ट टाइम की जो एंट्रेंस दिखाई गई है वो कैसे दिखाई गई है? Knocking at one of side of the doors gently but with his fist. Gregor, Gregor, he called, what's wrong? और कुछ देर बाद उनकी जो टोन है वो चेंज हो चुकी है वार्निंग के साथ, Gregor, Gregor, यानी कि दरवाज़ा खोलो, ठीक है। तो अब ये क्या चीज़ है? एंगर फादर का, और यही सेम एंगर हम लोगों को काफका के फादर में भी दिखाई देता है। अब सिस्टर आती है, बड़े ही प्यार से दरवाज़ा खटकाती है और परेशान होकर पूछती है Gregor तुम ठीक तो हो, ठीक है, तुम्हें कुछ चाहिए? और Gregor वहाँ पे रिस्पॉन्स देने की कोशिश करता है। इसका फादर परवाह नहीं करता, जाके नाश्ता करने चला जाता है। लेकिन इसकी सिस्टर जो परेशान होती है और कहती है Gregor open the door, I beg of you. जहाँ से हम लोगों को सिस्टर का और जो है ब्रदर का रिलेशन दिखाई देता है और कैसे इस रिलेशन में Metamorphosis होती है वो भी हम देखेंगे बाद में। और यहाँ से हम लोग को फादर और सन का रिलेशन भी दिखाई देता है। अब इसके बाद जो है Gregor अब बड़ा कोशिश करता है अपने बेड से उठ के दरवाज़ा खोल सके, लेकिन इसके लिए डिफ़िकल्ट होता है और वो रियलाइज़ करता है कि अब तो बहुत लेट हो चुका हुआ है। अब सडनली इसकी डोर बेल रिंग होती है और जब डोर बेल बेल रिंग होती है तो कौन आता है? The chief clerk, ठीक है। वो चीफ क्लर्क जो है इस जहाँ पे जॉब करता है travelling salesman की, वहाँ से इनके अपार्टमेंट में आया है और बड़े ही गुस्से से आया है वो। अब जब Gregor को पता लगता है कि चीफ क्लर्क को खुद कंपनी ने भेज दिया यहाँ पे Gregor को लेने के लिए, तो बड़ा कोशिश करके बेड से नीचे उतर आता है फाइनली। अब इस टाइम पे क्या होता है, जितने भी फैमिली के मेंबर होते हैं ना, Gregor को दरवाज़ा खोलने के लिए कहते हैं, लेकिन जो Gregor है वो इनकार कर देता है। इसकी जो वालिदा है, इसकी जो मदर है मिसेस Samsa, वो कहती हैं यकीनन वो बीमार होगा वरना कभी भी ऐसा नहीं करता Gregor। चीफ क्लर्क को गुस्सा आ जाता है और Gregor को कहता है कि इसको Gregor के रवैये से बहुत ही दुख पहुंचा है और कहता है कि Gregor की पोजीशन कंपनी में इतनी अच्छी नहीं है क्योंकि इसका काम बहुत पुअर जा रहा है। अब Gregor को गुस्सा आ जाता है।
और जब Gregor को Gregor को गुस्सा आता है ना तो वो कहता है कि ये थोड़ी सी जो है ना इनडिस्पोज सिचुएशन हुई है उसके लिए, ठीक है, वो जल्दी वापस काम पे आ जाएगा और कहता है मेरा काम इतना भी बुरा नहीं रहा अब जितना आप लोग कह रहे हैं। अब ये क्या है, हमेशा जो वर्कर क्लास है ना, जो जो बिजनेस क्लास है, वो वर्कर क्लास को एक्सप्लॉइट ही करती आई है। मार्क्सिस्ट एलिमेंट दिखाई देते हैं हम लोग को यहाँ पे कि कैसे चीफ आके उसकी पंद्रह साल की सर्विसेज को निगलेक्ट कर रहा है। उसने पाँच साल से कोई छुट्टी नहीं की, बीमार नहीं हुआ कभी, उसको निगलेक्ट करके कह दिया उसने कि ये तो है ही ऐसा, इसकी पोजीशन अच्छी है ही नहीं, हमारे वहाँ पे बहुत पुअर सर्विसेज दे रहा है ये, ठीक है। लेकिन वहाँ पे वो अपनी बात को वाज़ेह करने की कोशिश करता है कि मेरा काम इतना भी बुरा नहीं रहा जितना आप कह रहे हैं। अब हुआ क्या है, Gregor की आवाज़ तो चेंज हो चुकी हुई है। अब Gregor की आवाज़ चेंज होने की बेस पे वो दरवाजे के बाहर जितने भी लोग मौजूद हैं उनको अपनी बात बिल्कुल भी समझा नहीं पाता। अब इसके जो पेरेंट्स होते हैं Gregor के और इसकी सिस्टर होती है Grete और इनकी जो सर्वेंट होती है एना, ठीक है, वो बड़े परेशान होते हैं कि पता नहीं क्यों दरवाज़ा नहीं खोल रहा, कहीं ज़्यादा बीमार तो नहीं है। तो वो जो है ना Grete को और सर्वेंट गर्ल एना को डॉक्टर को बुलाने के लिए भेज देते हैं। फाइनली Gregor बड़ी मुश्किल से दरवाज़ा खोलने के काबिल हो जाता है और जब Gregor दरवाज़ा ओपन करता है तो उस टाइम पे क्या होता है, Gregor की कंडीशन को देखकर चीफ क्लर्क पीछे हट जाता है, ठीक है, जबकि इसका जो वालिद है वो रोना शुरू कर देता है। इसकी माँ रोती है, इसकी माँ का रोना एडिपल कॉम्प्लेक्स शो करता है, ठीक है। और इसका फादर जो है वो एक टाइम के लिए बहुत गुस्से में आ जाता है और वो डर जाता है और वो चाहता है कि वापस Gregor को उसके रूम में फेंक दे, ठीक है। अब क्या हुआ यहाँ पे कि Gregor की सीवियर पिटिएबल कंडीशन है, किसी ने ये नहीं देखा कि Gregor किस तरह सफरिंग कर रहा है, उसको देखकर उसका फादर उसको दोबारा रूम में फेंकना चाह रहा है और रूम को बंद करना चाह रहा है। फिर Gregor जो है वो चीफ क्लर्क से कहता है कि कंपनी में मेरी इस हालत के बारे में बता देना और मेरे लिए इनसे दरख्वास्त करना, रिक्वेस्ट करना। वो कहता है कि वो बड़ी खुशी से ना अपने काम पर वापस आ जाएगा और चीफ क्लर्क से वो रिक्वेस्ट करता है कि इस बात से आप एग्री हो जाएं और मैं आपको इस बात से एग्री हुए बगैर वापस नहीं जाऊंगा। He is begging for job, वो जॉब के लिए भीख मांग रहा है। क्यों मांग रहा है? अपनी फैमिली के लिए, क्योंकि उसको पता है अगर उसको कुछ होता है तो फैमिली को कौन लेकर चलेगा आगे। अब Gregor के फादर मिस्टर Samsa का रिएक्शन देखिएगा, वो अपनी वॉकिंग स्टिक उठाता है और इसलिए उठाता है ताकि वो उसको मार के ना Gregor को वापस भेज दे कमरे के अंदर, वापस कमरे में धकेल सके। अब जो इसका फादर है वो उसको जब मार के धकेल रहा होता है कमरे की तरफ ना, तो Gregor दरवाजे में फंस जाता है और इसका वालिद जो है ना इसको स्टिक से वापस कमरे के अंदर धकेल कर दरवाज़ा फ़ौरन से बंद कर देता है। एलियनेशन दिखाई गई है, एग्जिस्टेंशियलिज्म दिखाई गई है उस Gregor Samsa की।
अब है ट्विलाइट का टाइम, शाम का टाइम है। Gregor उठता है और जो खुराक खाना जो लेके आई होती है इसकी सिस्टर Grete, उसको स्मेल करना शुरू कर देता है। इसको एहसास होता है कि इसकी बहन Grete जो है ना इसके लिए दूध में ब्रेड डाल कर लाई है। Gregor दूध पीने की कोशिश करता है, लेकिन क्योंकि अब वो एक इंसान नहीं बल्कि इंसेक्ट बन चुका हुआ है, इसलिए इसको दूध का जो टेस्ट है वो बहुत अजीब लगता है, ठीक है, और वो दूध को छोड़ देता है। Gregor ये नोट करता है कि अपनी उसकी जो डेली की हैबिट्स है ना, बिल्कुल इसके फादर मिस्टर Samsa के ऑपोजिट है। और जो इसके फादर मिस्टर Samsa है ना, वो भी अपनी जो उसकी डेली की रूटीन थी ना, उससे चेंज हो चुके हुए हैं, हट गए हुए हैं। अब वो पहले की तरह अपने घर वालों को ना ऊंची आवाज़ में न्यूज़पेपर पढ़कर नहीं सुनाते। और इसके अलावा पूरे घर के अंदर क्या है, खामोशी हुई हुई है। Gregor चाहता है कि इसके फैमिली वाले इससे आकर मिलें, लेकिन फैमिली ने क्या किया है, एलियनेटेड वर्ल्ड के अंदर उसको मज़ीद एलियनेट कर दिया हुआ है। उसके घर के बाहर, उसके रूम के बाहर ताला लगाया हुआ है, ठीक है, ताकि कोई भी इसके कमरे में दाखिल ना हो, और कोई भी इसके कमरे में दाखिल नहीं होता, ठीक है। अब क्या होता है, उस अकेले कमरे के अंदर जो Gregor है वो अपने आप को एक सोफे के नीचे छुपा लेता है। अब जब वो सोफे के नीचे खुद को छुपा लेता है तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा पुरसकून फील करता है, ठीक है, और सोचता है कि मुझे इस जो डिफ़िकल्ट सिचुएशन चल रही है, मुझे अपनी फैमिली की मदद करनी चाहिए, लेकिन मैं कैसे करूँ अपनी फैमिली की मदद। स्टिल वही कि इंसेक्ट बन चुका हुआ है, लेकिन इमोशंस प्रेजेंट हैं, फीलिंग्स प्रेजेंट हैं, थिंकिंग ह्यूमन बींग्स जैसी है। इसकी सिस्टर जो Grete है ना, वो इसके लिए डिफरेंट किस्म के खाने लेके आती है ताकि इसको पता चल सके कि Gregor जो है ना उसका क्या शौक़ है, क्या शौक़ से खाता है। वो इन तमाम चीज़ों को ना ऐसे ही फेंक देती है कि जैसे ना इनको कभी ख़त्म ही नहीं किया हो Gregor ने। वो क्या करती है, वो नहीं देखती कि Gregor खाना खा रहा है कि नहीं खा रहा, वो आती है, चीज़ लेके आती है, रूम में फेंक देती है। हालांकि क्या होता है, कभी भी Gregor ने उनमें से कुछ भी नहीं खाया होता, वो किसी भी चीज़ को हाथ नहीं लगाती, बल्कि ऐसे ही सारा खाना उठा के जो इसने Gregor को दिया होता है, Gregor ने खाया नहीं होता, हाथ भी नहीं लगाया होता, उठा के फेंक देती है। जब वो कमरे में दाखिल होती है ना, तो वो अपने आप को, जो Gregor है वो कहाँ करता है, वो सोफे के नीचे छुपा लेता है ताकि Grete की नज़रों से बच जाए, Grete उसको देख ना सके। अब यहाँ पे एक बड़ा हाईलाइट करने वाला वर्ड था कि खाना दिया नहीं गया, खाना फेंका गया। ये जो खाना फेंका गया का वर्ड है ना, ये भी डिह्यूमनाइजेशन वाला वर्ड है कि एक इंसान को अगर वो इंसेक्ट में चेंज हो गया है तो उसके साथ इंसेक्ट वाला ही ट्रीटमेंट किया जा रहा है। अब ना उसको दूध मिलता है, ना उसको पहले की तरह जिसको खाने पसंद थे वो मिलते हैं, ठीक है। अब बहुत ज़्यादा डार्कनेस एम्फसाइज किया गया, डार्कनेस के ऊपर एम्फसाइज किया गया इस चैप्टर के अंदर जो चल रहा है, हम जिसको डिस्कस कर रहे हैं।
अब जो Gregor की फैमिली है वो सोचती है कि Gregor इनकी बात समझ ही नहीं पाता, इसलिए उन्होंने Gregor से बात करना छोड़ दिया हुआ है। किसी भी मामले में वो Gregor को इन्वॉल्व करते नहीं है और Gregor जो है वो इनकी सारी बातें अपने रूम से ही सुनता है और इसको पता लगता है, अपने रूम से पता लगता है कि इसके जो फादर है उन्होंने ऑलरेडी Gregor की जो अमाउंट थी पैसों की वो जमा कर रखी थी, ठीक है। इसको पता चलता है कि इसके वालिद जो है ना, इसके फादर जो है उनके कारोबार से जमा की गई तमाम रकम जो है ना वो खर्च हो चुकी है। Gregor को इस रकम का अंदाज़ा नहीं था, ठीक है, कि उसके फादर ने ऑलरेडी सेविंग करके रखी हुई थी, इसको नहीं पता था। और जब पाँच साल पहले इसके वालिद का कारोबार बिल्कुल ख़त्म हो गया तो इसने खुद ही अपनी फैमिली की जिम्मेदारी उठाने के लिए क्या की, जॉब स्टार्ट कर ली थी। अब क्या हुआ, इसकी फैमिली जो कि इसकी अपनी फैमिली है और घर के जितनी भी तमाम जिम्मेदारियां हैं कुछ अरसे से ये नहीं कर पा रहा, जो Gregor है वो नहीं कर पा रहा, तो क्या हुआ, इसकी फैमिली इसकी जितनी भी सेक्रीफाइसेस थी वो भूल गई, ठीक है। Gregor को सिर्फ और सिर्फ एक ख्वाहिश थी कि वो अपनी सिस्टर Grete जो है ना उसको वायलिन की एजुकेशन दिलवा सके और उसके वायलिन की एजुकेशन के लिए ना कंजर्वेटरी भेज सके। अब Gregor जो बड़ा ही कॉन्शियस होकर रहता था क्योंकि उसकी थोड़ी सी भी मूवमेंट जो है ना वो फैमिली को डिस्टर्ब करती थी। अब Gregor जो है जब इनकी बातचीत सुनता है तो उसको पता लगता है कि जब कारोबार के अलावा कुछ रकम ऐसी भी थी जो कि Gregor की तनख्वाह से आई थी, उसके फादर ने वो सेव कर ली हुई थी, ठीक है, और वो फादर ने सेव की हुई थी और उससे अब क्या चल रहा है, उनके घर का हाउस होल्ड चल रहा है, ठीक है। अब जो Gregor है वो इस चीज़ को लेकर तो तसल्ली में आता है, चलो फादर ने रकम सेव की हुई थी, हालांकि डेप्ट उतारने पड़े उसको, इतना काम करना पड़ा, फिर भी रकम सेव की हुई थी, लेकिन उस रकम के साथ फैमिली का चलना बहुत ज़्यादा मुश्किल है क्योंकि वो भी थोड़ी सी हो चुकी होगी। अब इस बेस पे जब भी वो रकम की बात करते, पैसों की बात करते, तो Gregor बहुत ज़्यादा शर्मिंदगी महसूस करता, ठीक है। अब क्या है, Gregor की आई साइट भी बहुत ज़्यादा वीक हो चुकी थी और जो Grete थी जब भी इसके कमरे में आती थी खिड़की खोलने के लिए तो Gregor अपने आप को छुपा लेता था क्योंकि वो अपनी बहन को फेस नहीं करना चाहता था, इसलिए क्योंकि वो अपनी बहन को मज़ीद सपोर्ट नहीं कर पा रहा फाइनेंशियली तौर पे, और वो बड़ा अपसेट फील करता था कि मैं इसको कैसे नज़रें मिलाऊंगा। जब भी इसकी बहन आती थी खुद को छुपा लेता था। अब जब से Gregor जो है उसका metamorphosis हुआ था, ट्रांसफॉर्मेशन हुआ था, तो कोई भी इसकी फैमिली में से यानी कि इसके पेरेंट्स में से इसके रूम में नहीं आया था। इसकी जो मदर थी उसने कहा कि मैंने जाना है, मैंने Gregor को देख के आना, उससे मिल के आना है, लेकिन उसके हस्बैंड ने और इसकी जो बेटी है उसने मना कर दिया था कि आप ना जाएं अंदर। Gregor जो है ना ये चीज़ नोटिस करता है कि इसको अब दीवारों के ऊपर और छतों के ऊपर ना क्रॉलिंग करना बड़ा पसंद है।
ये चीज़ देखते हुए ना जो Grete है इसके लिए इसके रूम से फर्नीचर को हटाना शुरू कर देती है ताकि फर्नीचर ख़त्म हो जाएगा और ये अपने रूम में इजीली क्रॉलिंग कर सकेगा, घूम सकेगा।
और Grete अपनी मदर को कहती है कि हम लोगों को ना इसके रूम से ना फर्नीचर निकाल देना चाहिए ताकि ये ईजिली अपने रूम में रह सके। लेकिन इसकी मदर का ये मानना था कि अगर हम फर्नीचर को रूम से निकाल देते हैं, इसका मतलब ये है कि हम लोग होपलेस हो चुके हुए हैं और हम नहीं चाहते कि हमारे इस पर बिलीफ ही नहीं है कि Gregor जो है वो फर्दर रिकवर हो सकेगा। लेकिन Grete अपनी मदर से एग्री नहीं करती। फिर उसके बाद जब ये फर्नीचर को रिमूव करने के लिए आते हैं Gregor के रूम से, तो उस टाइम पे Gregor को इस फर्नीचर की वैल्यू का अंदाज़ा हो रहा है, क्योंकि Gregor जो है उन फर्नी-, उस फर्नीचर के पीछे छुप जाया करता था। अब जब वो फर्नीचर को रिमूव करे तो Gregor जो वो भागकर उस औरत की जो तस्वीर थी, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, एक वुमेन की पिक्चर है इसके रूम के अंदर, उसको हटाने से ना बचाने के लिए भाग के उस पिक्चर की तरफ चला जाता है। जब वो उस पिक्चर की तरफ जाता है उसको कवर करने के लिए ताकि इस तस्वीर को ना निकाला जाए बाहर, तो Gregor की मदर Gregor को देख के बेहोश हो जाती हैं, ठीक है। और Grete जो अपनी मदर के लिए जब मेडिसिन लेने के लिए भागती है ना, तो वो भी जब Gregor को देखती है वो भी भाग के डर जाती है और वो कमरे का दरवाज़ा बंद कर देती है। जब वो कमरे का दरवाज़ा बंद कर देती है तो Gregor रूम से बाहर होता है। जब Gregor रूम से बाहर होता है तो उसका फादर उसको देखता है और उसका फादर उसके ऊपर जो एप्पल होते हैं ना, एप्पल एप्पल मारना शुरू कर देता है। कितना इनह्यूमन जो है वो बिहेवियर दिखाया गया है कि वहाँ पे Gregor इंसेक्ट बनने के बावजूद फीलिंग्स रख रहा है अपनी फैमिली के लिए, इमोशंस रख रहा है और थ्रू एंड थ्रू सोच रहा है कि फैमिली कैसे सफ़र कर पाएगी। और यहाँ पे फैमिली जो कि ह्यूमन है ऑलरेडी, वो उसको इंसेक्ट की तरह ही ट्रीट कर रहे हैं, क्योंकि अब वो उनके ऊपर बर्डन बन चुका हुआ है। अब वो उनको मज़ीद कमा के ला कर नहीं दे सकता, अब वो उनको मज़ीद खिला पिला नहीं सकता, तो फैमिली के लिए वो क्या है, वो बहुत बड़ा बर्डन बन चुका हुआ है, ठीक है। फादर उसको एप्पल मारता है, एप्पल मार मार के उसको जो उसकी बैक है वो क्या कर देता है, बैक को इंजर्ड कर देता है। Gregor अब लंगड़ा के चलने लग पड़ता है और तकरीबन वो बेहोशी होने वाला होता है। तो उसकी जो मदर है Gregor की, वो उसके फादर से रिक्वेस्ट करती हैं कि प्लीज़ अब आप मज़ीद ना मारे, इसको छोड़ दें, वो मर जाएगा। और इसके बाद सब चैप्टर थ्री स्टार्ट होता है, जो कि लास्ट चैप्टर कंसिडर किया जाता है इस नोवेल का। इसके अंदर क्या है, Gregor कंप्लीट बर्डन बन चुका है अपनी फैमिली के लिए, क्योंकि अब वो इंजर्ड है तो इसकी इंजरी की बेस पे फैमिली जो है इसको एक्सेप्ट कर लेती है, उसके जो दरवाज़ा है उसको खुला छोड़ देती है ताकि ये अपनी फैमिली को उस दरवाज़े के थ्रू देख सके। और अब एक और चीज़ जो कि नई चीज़ आई है वो क्या है, वो ये कि इन्होंने काम करना शुरू कर दिया फैमिली ने। जब पहले अकेला Gregor Samsa काम करने वाला था तब फैमिली में कोई भी काम नहीं करता था, सारे एंजॉय करते थे और काम सिर्फ Gregor करता था। अब क्योंकि Gregor बर्डन बन चुका है फैमिली पे, तो सारी फैमिली ने काम करना शुरू कर दिया है। जो सिस्टर है उसने वो सेल्स गर्ल बन चुकी हुई है, ठीक है, और मदर है उसने स्टिचिंग शुरू कर दी हुई है, और फादर जो है उसका वो यूनिफॉर्म में रहता है हर टाइम, ठीक है, वो काम करता है। मदर फादर सिस्टर अगर पहले भी काम कर लेते तो शायद आज Gregor Samsa एक vermin, एक इंसेक्ट ना बनता, ठीक है। उन्होंने सारा बोझ ही उसके ऊपर डाल के रख दिया हुआ था। लेकिन अब Gregor जो है वो क्या है, साइलेंट हो चुका हुआ है और अपने रूम में ही रहता है।
और पहले जब Gregor काम कर रहा था तो घर में मुलाजमा थी बाकायदा और उसको पेमेंट की दी जाती थी, ठीक है, सर्वेंट थी जिसको पे किया जाता था। अब क्या हुआ, जब पता लगा फैमिली को कि अब हालात इतने नहीं हैं और वो थक जाते हैं काम कर कर करके, तो उन्होंने वो मुलाजमा को, वो सर्वेंट को भी हटा दिया और उसकी बजाय एक बूढ़ी औरत है उसको घर की सफाई के लिए रख लिया। और कोई भी अब Gregor की परवाह नहीं करता, ठीक है। Gregor जो अपने रूम में रहता है और अपने रूम में नॉस्टैल्जिक होकर रहता है, अपने पास की मेमोरीज को सोचता रहता है, ठीक है। इसे इस बात पर बहुत गुस्सा आता है कि इसके घर वालों ने इसे नज़रअंदाज करना शुरू कर दिया है, कोई भी इसका ध्यान नहीं रखता। अब कभी कभार Grete जो है ना इसके कमरे में सफाई करती है बस, और इसकी खुराक का भी अब कोई ख़ास ख्याल नहीं रखती, ठीक है। ये क्या हो गया, Metamorphosis आ गया सबके बिहेवियर के अंदर भी। जब इसकी वालदा Grete की Grete की गैर मौजूदगी में जब घर की सफाई करना शुरू करती है ना, तो घर में इस बात पे लड़ाई शुरू हो जाती है। दूसरी तरफ घर में सफाई करने वाली औरत Gregor को देखकर नफरत का इजहार नहीं करती, बल्कि वो इसके साथ ना हंसी मजाक करती है, जिसका वो हरगिज़ गुस्सा नहीं करता। अब घर में ना तीन लॉजर्स आए थे। अब जब तीन लॉजर्स आए थे ना, उनके लिए एक अपार्टमेंट के अंदर एक रूम खाली करना था और उसके रूम को खाली करने के लिए जितना भी एक्सेस फर्नीचर था, जितना भी घर का सामान था, कूड़ा करकट था, सारा का सारा Gregor के रूम में फेंक दिया गया, जिसकी वजह से अब Gregor के रूम के अंदर चलने फिरने में उसको बहुत ज़्यादा मुश्किल पेश आती थी, ठीक है। ज़्यादा स्पेस नहीं रही थी रूम के अंदर, और जो खाना पीना था उसने वो भी बिल्कुल छोड़ ही दिया था। इसके कमरे का दरवाज़ा ज़्यादा था ना, mostly time most of the time बंद ही रहता था, ठीक है, ताकि जो लॉजर्स हैं, जो किरायादार हैं, इसको देखकर परेशान ना हो और घर ना छोड़ जाएं। Gregor इस Gregor इस बात का ख्याल नहीं रखता था, बल्कि जब भी Gregor को मौका मिलता था ना, Gregor अपने रूम से बाहर निकल आता था। दूसरी तरफ वो किरायादार जो है ना, Gregor के वालिदैन से बहुत ज़्यादा खिदमत करवाते हैं, बड़ा ज़्यादा काम करवाते हैं अपना, ठीक है। और इसकी जो बहन Grete है वो ना वायलिन बजा रही होती है। जब वो वायलिन बजाती है ना, तो उसके बाद ये चीज़ Gregor को बड़ी अपील करती है, क्योंकि Gregor को अपनी सिस्टर का वायलिन बजाना बड़ा पसंद था। और जब Grete वायलिन बजा रही होती है तो ये किरायादार कहते हैं हमें भी बजा के सुनाओ। Grete जो है अपना जो एक्सरसाइज वगैरह कर रही होती है, काम कर रही होती है, सब कुछ छोड़ के इनके लिए वायलिन बजाना शुरू कर देती है कि वो किरायादार भी आके इनको एक्सप्लॉइट कर रहे हैं क्योंकि ये अभी ज़रूरत में है, इनको पैसा चाहिए इसीलिए। अच्छा, अब क्या होता है कि एक दफ़ा ना Grete वायलिन बजा रही थी तो जो किरायादार थे वो जल्दी उकता गए कि बस कर दो, ठीक है। अब इस तरह का जो रवैया था ना वो Grete को ना वायलिन बजाने से रोक देता था, लेकिन Grete को हर्ट भी होता था। दूसरी तरफ जो है ना वो Gregor Gregor इसकी जो म्यूज़िक थी उसकी तरफ खींचा चला आता था, उसको बहुत ज़्यादा पसंद था अपनी बहन का ये वायलिन बजाना।
एक दिन क्या हुआ, एक दिन ऐसा हुआ कि सारे इकट्ठे बैठे हुए थे और इसकी सिस्टर वायलिन बजा रही थी और Gregor जो अपने रूम से बाहर निकल आया। बाहर निकल के ना वो अपनी सिस्टर मतलब इस चीज़ को सोच रहा था कि मैं, मैं अपनी सिस्टर के लिए ये करता, मैं अपनी सिस्टर के लिए वो करता, मेरी सिस्टर वायलिन बजाने में इतनी अच्छी है, मैं चाहता था कि मैं अपनी सिस्टर को वायलिन के लिए कंजर्वेटरी में भेजूँ, ठीक है। अब उसके बाद जो है ना सारा कुछ सोचता है। अभी सब कुछ सोच ही रहा होता है तो इसी दौरान जो किरायादार होते हैं उनकी नज़र पड़ जाती है Gregor के ऊपर और वो खौफ से चीखने लग पड़ते हैं, ऊंची ऊंची चीखें मारते हैं। और बाद में जो घर वाले हैं, घर वालों से कहते हैं वो किरायादार कि वो ये घर छोड़कर जा रहे हैं, जितने दिन वो यहाँ रहे हैं इसका किराया भी नहीं देंगे, ठीक है, और वो किराया भी अदा नहीं करते। और अब इस मौका पे वो Grete जिसके लिए उसका भाई उसकी जान से भी प्यारा था, वो Grete जिसका भाई अपनी बहन से बहुत प्यार करता था, वो कहती है कि he is burden now, अब ये भाई बर्डन बन चुका है हमारे हमारे ऊपर, ठीक है। वो आगे बढ़ती है, अपने पेरेंट्स को कहती है कि अब नहीं, अब Gregor से छुटकारा हासिल करना चाहिए, मुझे अब Gregor के साथ नहीं रहना। और फाइनली इस चीज़ के लिए वो अपने पेरेंट्स को भी एग्री कर लेती है। दूसरी तरफ वो Gregor से कहती है कि Gregor तुम्हारी बेस पे हम लोगों को किरायादारों के जाने की बेस वजह से नुकसान उठाना पड़ रहा है, माली तौर पर, फाइनेंशियली तौर पे हम लोगों को नुकसान उठाना पड़ रहा है। उस Gregor को कह रही है जिस Gregor ने अपनी जान तक लगा दी इन फैमिली के लिए, ठीक है। और वो कहती है कि जो किरायादार छोड़ के चले गए हैं इसकी सारी जिम्मेदारी तुम्हारे पे आती है, अगर तुम वाकई Gregor हो ना तो तुम्हें चाहिए कि हम पर मज़ीद बोझ ना बनो और खुद ब खुद हमें छोड़कर यहाँ से चले जाओ और जाओ और हमें अमन और सुकून के साथ ज़िंदगी गुजारने दो। फिर अचानक ये बात सुनने के बाद Gregor को फिर से एहसास होता है कि इसके दिल के अंदर अभी भी मोहब्बत और नरमी के जज्बात बाकी हैं। वो समझता है कि Grete बिल्कुल ठीक कहती है, इसको गायब हो जाना चाहिए। वो अपने कमरे में वापस चला जाता है, ठीक है। अब उसके बाद जब सूरज तलू होता है, यानी कि जब सूरज निकलता है, सूरज के निकलने पर ही उसकी डेथ हो जाती है। Gregor डेथ, ठीक है, Gregor की डेथ हो गई, Gregor मर गया, ठीक है। Gregor के घर वाले बड़े खुश होते हैं, वो रिवील तो फील करते हैं, लेकिन साथ ही साथ क्या होता है उनको इसकी डेथ का थोड़ा सा अफसोस भी होता है। वो खुद तमाम काम से छुट्टी करके क्या करते हैं, तफरी के लिए, सैर के लिए निकल जाते हैं, ठीक है। और अब वो सुकून का सांस लेते हैं कि हमारे ऊपर मज़ीद एक बर्डन नहीं है। जब तक आप काम करते हो आप अच्छे हो, जब आप काम नहीं करते तो आप अपनी फैमिली के लिए क्या होते हो, एक बर्डन होते हो। और वो सोचते हैं कि अब हमारे ऊपर बर्डन नहीं है, अब हम लोग पीसफुली अपनी लाइफ गुजार सकते हैं और उनको अपना फ्यूचर अब बड़ा ब्राइट दिखाई देता है। उनके पेरेंट्स ये भी देखते हैं कि जो बेटी है ना बड़ी हो गई है और फैसला करते हैं कि इन्हें अब इसके लिए एक ना मतलब इसका हस्बैंड, इसका एक शोहर तलाश कर लेना चाहिए, इसकी शोहर की तलाश शुरू कर देनी चाहिए। अपने इस ट्रिप के बिल्कुल एंड पर वो सबसे पहले जो खड़ी होती है। कौन? Grete, ठीक है। जब ट्रिप एंड होता है सबसे पहले वही खड़ी होती है, वो सिस्टर जो भाई के बगैर रह नहीं सकती थी, अब वो कितनी खुश है, ठीक है। और अपने आप को स्ट्रेच करती है और यहाँ पे जो नॉवल है उसकी एंडिंग हो जाती है। नॉवल की एंडिंग के बाद जो Important Questions है इस नॉवल के अंदर हमने देखे, साथ साथ क्रिटिसिज्म करते हैं वो थे ऑटोबायोग्राफिकल एलिमेंट्स के, साइको एनालिसिस के, मार्क्सिस्ट पर्सपेक्टिव के, एग्जिस्टेंशियलिज्म के, अब्सर्डिज्म के, डीह्यूमनाइजेशन के, एडिपस कॉम्प्लेक्स के। और जो सबसे इंपॉर्टेंट करेक्टर हमारे पास वो है Gregor का करेक्टर, Gregor Samsa का। और जो important question, one most important question है वो है comparison between Gregor Samsa and Grete Samsa, जिसके अंदर metamorphosis की बात आ जाएगी कि एक फिजिकली metamorphosis हुआ है एक के अंदर तो दूसरी ट्रांसफॉर्म हो गई है मेंटली तौर पे, ठीक है, जिसके इमोशंस जो हैं वो चेंज हो गए हैं और एक के इमोशंस सेम है, सेम है लेकिन वो क्या है, vermin बन चुका हुआ है, ठीक है। कीड़ा होकर इंसानों वाली सोच और जो इंसान है उनकी सोच क्या है, कीड़ों जैसी, ठीक हो गया। यहाँ पे हमारा हुआ है वीडियो का end. Thank you so much for watching this video. Please channel को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, वीडियो को दोस्तों के साथ भी शेयर करिएगा। आपका एक सिंगल शेयर हमारे लिए बहुत ज़्यादा मैटर करता है। अल्लाह हाफिज़।